हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेके आएं एकदम टेश्टी और आसान सी रेसिपी, तो चलिए फटा-फट से शुरू करते हैं, तो ये हमने एक कप कच्छे चावल लिए हैं, तो कोई से भी चावल हों, किसी भी चावल से आप इससे बना सकते हैं, तो उसके बाद हम क् पाउल ले लेंगे और ये चावल को इसमें डाल देंगे, तो ये पूरे चावल को हमने डाल दिया है, उसके बाद हम थोड़ा सा इसमें नमक डाल लेंगे, और थोड़ा सा दो चमज के करीब इसमें पानी डाल लेंगे, और पानी डालने के बाद इसे चमज से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि नमक भी और जो पानी हमने डाला है वो अच्छे से पूरे चावल पे लग जाए तो ऐसे करके और बड़ी आसा इसे मिक्स कर लेते हैं तो पांच मिनट में यह रेसिपी बनके तयार हो जाती है और एक दम बनाना बिल्कुल आसान है तो आप ट्राइ किजिएगा एक बार तो यह आप देखे बड़ी आसा हमने इसे मिक्स कर दिया है उसके बाद हम क्या करेंगे तो यह बड़ी आसा मिक्स हो गया है चमच को हटा लेते हैं और उसके बाद इसे 15 मिनट के लिए इसे रेस्ट पे रख देंगे तो 15 मिनट हो गए हैं तो टक्कन को हटा लेंगे और इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे तो अच्छे से चावलों में पानी भी नहीं है एकदम बड़िया से हो गया हैं मतलब पानी जो हमने डाला था वो बिलकुल इसमें मिक्स हो गया है तो ऐसे करके हम mix करते हुए और चलते है गैस की तरफ तो इधर गैस में हमने कडाई रखी है कडाई में एक छनी रख लेंगे ऐसे छनी को पकड़ के ही रखेंगे और थोड़ा थोड़ा आधा-दा चावल इसमें डालेंगे और इन चावलों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे तो ऐसे करके और एकदम खिल जाएंगे ये तो थोड़ा सा हलका सा कलर इसमें लियाएंगे थोड़ा-थोड़ा तेल से हटाते रहेंगे ताकि ये पता चल जाए कि ये फ्राई हो गया है तो ऐसे करके एकदम से जल जाएंगे अगर नीचे रखेंगे च्छनी को कड़ाई में ऐसे करके थोड़ी देर तक हम इसको आचे से फ्राय कर लेते हैं तो यह आप देखें बढ़ी आसा यह फ्राय हो गये हलका सा कलर भी चेंज हो गया है तो इसको तेल निकलने देंगे थोड़ी देर, तो ऐसी करके हम सारे चावलों को, और ऐसी फ्राइ कर लेंगे, ऐसे थोड़ा थोड़ा तेल में डूबॉयांगे इसको, और उसके बार थोड़ा उठा लेंगे, तो यह आप देखेए एकदम खिले खिले से हो रहे हैं, तो ऐसे ही करते वे और सारे चावलों को हम fry कर लेंगे तो ये आप देखें ये भी अखार हम बणों लोगे तयार पुझाल है तो इसके बाद हम क्या करेंगे सारे पुरोपल की आप 15 से 20 हैं ये कड़ी पत्ते हैं तो इसको भी हम ऐसे ही फ्राइ लेंगे तेल में ऐसे घर करके और थोड़ी करारे बना लेंगे कड़ी पत्ये को कि तो यह आफ देखे कड़ी पत्य भी बड़ी शी फ्राइब और छनी ले लेंगे और यह थोड़ी सी मूंफली है दो-तीन चमज के करीब तो वैसे यह फ्राई मुंभली है लेकिन आजकल वारिस की वज़े से थोड़ी सी हो जाती है तो हम इसे फ्राई करेंगे तो एकदम करारी सी हो जाएंगी तो ऐसे करके और थोड़ा सा इसको भी फ्राई कर लेते हैं तो हलका सा इसका भी कलर चेंज कर लेंगे तो यह आप देखें बढ़िया सी यह भी फ्राई हो गई है तो सारी चीजे हमने फ्राई कर लिए हैं उसके बाद यह आप देखें एकदम बढ़िया से हमारे जो चावल हमने फ्राई किये थे एकदम करारे से है तो अब हम क्या करें हैं कि देंगैं de para John kया क्षोचते बाद हम क्या करएंगे थोड़ा सह थोड़ा से हम काला नमक डालिएंगे दी्जोटी ।क अधि काला नमक डाल देंगे थोड़ा सिसमें चाट मसाला डालेंगे पते थे और उसके बाद ये गड़ी पते हम Rohr डाल देंगे इसमें तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है कोई भी ड्राइफ रूट हो आपके पास तो आप डाल सकते हैं इसमें तो ऐसे करके और इसे बढ़िया सा मिक्स कर लेंगे तो जब आप इसे खाएंगे तो इसमें प्याज निम्बू अगेरा डालके इसको चटपटा बनाके मिर्ची डालके खा सकते हैं बहुत ही तेस्टी लगता है तो एक बार ट्राइ कीजिएगा वीडियो अगर थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज लाइक और सस्क्राइब जरूर कर दें और कमेंट में हमें जरूर बताएं कि आपको ये रेस्पी कैसी लगी और आप हमारी वीडियो कहां से देख रहे हैं तो वो जरूर बताईएगा और इसको चाई के साथ या फिर ऐसी भी खाएंगे बहुत ही टेस्टी लगता है तो एक बार ट्राइ कीजिएगा थेंक यू